आज का हमारा टॉपिक है theorem. तो आज हम class 9th का theorem पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट theorem है। तो देखते हैं कि क्या कहता है ये theorem, फिर हम इसे समझते हैं। कह रहा है the sum of the the sum of the angle of triangle, angle of triangle is 180 degree. कह रहा है कि the sum of the sum of the angle of triangle is 180 degree. मतलब कि हमें प्रूव करके दिखाना है कि एक triangle के, एक triangle के तीनों triangle में कितने तीन एंगल होंगे और तीनों एंगल का जो सम है, जो सम है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है। अभी तक हम ये पढ़ते आए हैं, 9th class में हमें इसे प्रूफ करके दिखाना है। तो सबसे पहले, सबसे पहले हम लिखते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पर गिवन। तो हमें गिवन क्या है, triangle ए बी सी। हमें गिवन है triangle ए बी सी। तो आइए सबसे पहले हम एक कंस्ट्रक्शन करते हैं और ये बना लेते हैं हम triangle ए बी सी, ठीक, ए बी सी, ये हमने triangle बना लिया। क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद हम यहाँ लिखते हैं टू प्रूव कि हमें, हमें क्या प्रूव करना है। तो हमें प्रूफ करना है कि ये एंगल, ये एंगल और ये, ये तीनों एंगल, इसके हम नेमिंग कर देते हैं 1 2 3, यानी कि हमें प्रूफ करना है angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equal to 180 degree. देखिए हमें ये चीज प्रूफ करना है कि एंगल 1, एंगल 2 और एंगल 3, इन तीनों का प्लस कितना होगा, इन तीनों का प्लस कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो चलिए अब हमें क्या करना है, हमें करना है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन। तो क्या कंस्ट्रक्शन करें हम, क्या कंस्ट्रक्शन करें, चलिए देख लेते हैं। हम क्या करते हैं, एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं। देखिए ये जो हम, जो भी हम अपनी तरफ से कंस्ट्रक्शन करेंगे ना, इसको आप डॉट डॉट वाली लाइन में रखिएगा, इमेजनरी लाइन भी हम इसे कहते हैं, ठीक है ना। इसको आप बिल्कुल एकदम सपाट लाइन में नहीं खींचना है, आपको डॉट डॉट में खींचना है। क्लियर है बात? तो हमने एक, हमने एक इमेजनरी लाइन खींच दिया। अब ये जो लाइन खींचा ये किसके, बीसी के पैरेलल है। बीसी के क्या है, पैरेलल है। तो चलिए हमने लिख देते हैं यहां पर ड्रॉ D A E D E parallel B C कर दिया हमने। अच्छा, अब आइए स्टार्ट करते हैं इसका प्रूफ कि ये कैसे प्रूफ होगा। आइए बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। तो एक बात बताइए, आप लोगों ने एक चीज पढ़ा होगा, एक चीज क्या कि अगर दो पैरेलल लाइन है, अगर दो पैरेलल लाइन है और एक उसमें ट्रांसवर्सल है, क्या है ये ट्रांसवर्सल है, तो क्या होता है, ये जो जेड बनता है, देखिए ध्यान से समझिएगा, जेड जो बनता है, ये जेड, ये जेड, इसको हम क्या कहते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। क्या कहते हैं हम, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहते हैं। और क्या रिलेशन होता है इनमें, ये इक्वल रहते हैं। क्या होता है, इक्वल रहते हैं। बस यही प्रॉपर्टी यहां पर यूज होगी। कब, देखिए जब दो लाइन पैरेलल होगी और एक ट्रांसवर्सल जा रहा होगा, ठीक। तो ये जो जेड बन रहा है, तो ये जो जेड बन रहा है ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। कौन सा एंगल है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। तो देखिए कि यहां पे जेड बन रहा है। अच्छा, इसका क्या करते हैं हम, इसमें की भी नेमिंग कर देते हैं, ठीक है ना। तो एंगल फोर और एंगल फाइव कर देते हैं, ठीक, कर दिए, बताइए कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए, अच्छा, तो एंगल फोर जो है, देखिए यहां से ऐसे ये दोनों लाइन पैरेलल है और ए बी जो है, देखिए यहां पे हम लिखेंगे D E parallel B C and A B, A B is transversal. बात क्लियर है आपके? तो ए बी क्या है, ट्रांसवर्सल है। तो एंगल चार, देखिए जेड बन रहा है यहां पर, यहां पर क्या जेड बन रहा है ना, यहां जेड बन रहा है। तो एंगल चार एंगल दो के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। एंगल चार जो है एंगल दो के इक्वल हो जाएगा, एंगल चार एंगल दो के इक्वल हो जाएगा। हम लिख देंगे यहां पर, शॉर्ट फॉर्म में लिख देंगे हम alternate interior angle, alternate interior angle. अब देखिए इधर से भी जेड बन रहा है, क्या आप कहोगे क्या उल्टा जेड बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। देखिए अब यहां पर क्या है, डी ई पैरेलल बी सी है, ठीक है ना, और इसमें क्या है, ए सी ट्रांसवर्सल है, क्या है, and A C is transversal है, ठीक है। तो अब देखिए angle five, angle five equal to क्या लिखेंगे हम, एंगल थ्री लिखेंगे। बताइए लिख लिया आप सबने? चलिए अब एक बात बताइए, ये आपने लिख लिया, बिल्कुल लिख लिया होगा, आप सबने लिख लिया होगा। अब आप ध्यान से देखिए, क्या हम, क्या हम एंगल फोर plus angle one plus angle five equal to 180 degree लिख सकते हैं। बताइए लिख सकते कि नहीं लिख सकते? लीनियर पेयर है, पढ़े होंगे आप कि एक रेखा है, ये एक सीधी रेखा है, इस पे कितने ही कोण बन जाए, इन सब का प्लस कितना होगा? इन सब का प्लस कितना होगा? 180 डिग्री होगा। ये तो बिल्कुल पढ़े होंगे आप। चलिए तो हम लिख सकते हैं कि ये एक रेखा है, एंगल फोर, एंगल वन और एंगल फाइव जो है इस एक ही रेखा पर बने कोण है। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। लेकिन यहां लिख देंगे लीनियर पेयर। क्या लिखेंगे? लीनियर पेयर। चलिए अब एक बात बताइए, ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट और ये इक्वेशन सेकंड था, हम यहां लिखेंगे from equation first and second. एक बात बताइए, ये जो फोर एंगल है वो किसके इक्वल है? टू के इक्वल है। तो क्या हम फोर की जगह टू लिख दें तो कोई मिस्टेक करेंगे क्या? नहीं करेंगे ना मिस्टेक, क्योंकि हम पहले ही ये बात प्रूव कर चुके हैं कि जो एंगल फोर है वो एंगल टू के इक्वल है, तो हमने एंगल टू के इक्वल लिख दिया। चलिए आगे देखते हैं। वन तो हमें लाना ही है, वन के साथ हम कुछ नहीं करेंगे, कुछ नहीं करना, वो तो लेके ही आना है। चलिए अब एंगल फाइव, अब ये जो एंगल फाइव है ये किसके इक्वल है? ये एंगल थ्री के इक्वल है, तो हम इसको एंगल थ्री लिख सकते हैं। फाइव की जगह हमने क्या लिख दिया? एंगल थ्री लिख दिया। अच्छा, इक्वल टू में क्या था? इक्वल टू में था 180। लो जी, प्रूव हो गया। सही से लिख दो थोड़ा ऑर्डर में, angle one plus angle two plus angle three is equal to 180 degree, hence proved. ठीक, समझ में आया आप सभी के? बिल्कुल अच्छे से इसको नोट कर लीजिए और कम से कम दो तीन बार आप प्रैक्टिस कर लीजिए, आप इसमें परफेक्ट हो जाएंगे।